यूपी के स्ट्रीट फ़ूड की अगर बात की जाए तो सबसे पहले नाम आता है moonglet का, जो कि टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। तो अब आपको moonglet खाने के लिए यूपी आने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप घर पे ही बना के तैयार कर सकते हैं, वो भी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ और बहुत ही कम समय में। बस आपको एक कप धुली मूंग की दाल, पीली मूंग की दाल जो रहती है, उसको आप दो से तीन घंटे के लिए पानी में गला के रख दीजिए। अब उसका सारा पानी निकाल दीजिए, उसको डाल दीजिए एक मिक्सी के जार में। दो से तीन टुकड़े डाल दीजिए आप अदरक के छोटे छोटे और दो से तीन हरी मिर्ची डाल के इसको मिक्सी में पीस लीजिए। अगर आपको बैटर गाढ़ा लगता है तो आप उसमें थोड़ा सा दही या मठा यूज़ कर सकते हैं पीसने के लिए। अब इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। स्वाद अनुसार हम नमक डाल देंगे। मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें कॉर्न या कैप्सिकम या और भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। बाकी इन इंग्रेडिएंट्स के साथ भी ये बहुत अच्छा बनता है। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल देंगे। आप लाल मिर्ची का भी यूज़ कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच खाने वाला सोडा या फिर इनो भी आप यूज़ कर सकते हैं। बस इसको एक से दो चम्मच पानी में घोल के इसको हम डाल देंगे हमारे मूंग की दाल में। अब इस सारे बैटर को हम अच्छे से दो, एक से दो मिनट तक बहुत अच्छे से फेंट देंगे ताकि हमारा जो मसाला है अच्छे से मिक्स हो जाए और जो हमारा खमीर है वो उठ जाए। जितना आप इसको फेंटेंगे ना उतना ही ज़्यादा ये सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनेगा। तो इसको फेंटना है अच्छे से। ये देखिए हमारा शानदार बैटर बन के रेडी हो चुका है, अच्छे से ये फूल भी चुका है। अब हम लेंगे एक पैन या तवा भी ले सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं। उस पर हम डालेंगे दो बड़े चम्मच घी। घी की जगह आप तेल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर घी के साथ इसका जो टेस्ट है वो बहुत अमेजिंग आता है। बस एक गाढ़ी सी लेयर हम इसके ऊपर फैला देंगे, करीब दो से तीन चम्मच बड़े चम्मच हम इसके ऊपर फैला देंगे। थोड़ा ये मोटा ही बनता है, आप इसको चीले की तरह बनाना चाहें तो बना सकते हैं, बट ये मोटा ही अच्छा लगता है। बस इसको हम ढक देंगे करीब तीन से चार मिनट, बिल्कुल धीमी गैस पे इसको हम पकने देंगे। अब ये देखिए एक तरफ से ये पक चुका है, अब इसको हम पलट देंगे। पलटते समय हमें थोड़ी सावधानी रखनी है, ये टूटना नहीं चाहिए और आपके ऊपर छींटे भी ना आए, इसलिए सावधानी से इसको पलटें। ये बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है, आप सुबह के Breakfast के लिए या सुबह बच्चों के टिफ़िन के लिए बना के दे सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी तो है ही, साथ ही साथ ये बनने में बहुत ईजी है। रात में दाल गला के डाल दीजिए और सुबह बैटर बना के इसका फटाफट से moonglet तैयार कर दीजिए। अब जब हमने इसको पलट दिया है, ये देखिए एक तरफ से कितने अच्छे से सिक चुका है ये। अब ये बीच में से अक्सर कच्चा रह जाता है, उसके लिए हम क्या करेंगे, इस तरह से चाकू की मदद से इसमें हम कट लगा देंगे और एक बटर का टुकड़ा या फिर एक से डेढ़ चम्मच घी हम इसमें ऐड कर देंगे ताकि ये बीच से भी अच्छे से सिक जाए और जो हमारा फ्लेवर है वो और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा इससे।
तो ये देखिए अब फिर से इसको ढक्कन लगा देंगे और तीन से चार मिनट इसको हम बिल्कुल धीमी गैस पे पकने देंगे।
ये देखिए हमारा जो moonglet है वो दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से सिक चुका है, बहुत प्यारा इसका कलर आ चुका है। ये देखिए एक देखने में ही ये इतना टेम्पटिंग और इतना अमेजिंग लग रहा है, बस मेरा तो मुंह में पानी आ रहा है मेरे। तो ये देखिए हमने इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है, बस ये खाने के लिए रेडी है। आप चाहें तो इसके ऊपर चीज़ ग्रेट कर सकते हैं, पनीर ग्रेट कर सकते हैं और भी आप जो भी अपनी मर्ज़ी से आप इसको ग्रेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
ऊपर से थोड़ा सा और बटर लगाएंगे हम और इसको आप बस गर्मा गर्म आप नाश्ते में इसको सर्व कर सकते हैं। आप इसको बहुत।
बाकी ये बिना किसी चीज़ के भी ये बहुत अच्छा लगता है।
मुझे जो पर्सनली पसंद है, बस ऊपर से थोड़ा सा और मैं इसके ऊपर बटर डालती हूँ और बस ऐसे ही मुझे ये खाना बहुत पसंद है। ये बहुत ही ऊपर और नीचे से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी रहता है और अंदर से एकदम फ्लफ़ी और एकदम सॉफ्ट बनता है। अब जो मूंगलेट का जो बैटर बचता है ना, तो मैं उसका क्या करती हूँ, इस तरह से पकौड़ियाँ बना के तैयार कर लेती हूँ और इसको सब्जी में यूज़ कर लेती हूँ। ग्रेवी बना के इसको सब्जी में डाल देती हूँ, तो एक पंथ दो काज हो जाते हैं। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.